प्रधानमंत्री मोदी द्वारा तीनों कृषि कानून बिल वापस लेने की घोषणा पर मैनपुरी के भारतीय किसान यूनियन के पूर्व जिलाध्यक्ष तिलक सिंह राजपूत ने जुमला बताया, कहा कि जो बिल सदन में पारित हुए हैं उसको सदन में ही वापस होने चाहिए। एक साल तक सरकार हमें खालिस्तानी आतंकवादी आतंकवादी कहती रही। वो अब अपने चुनावी रैली में भीड़ न होने पर हार के डर से कृषि कानून बिल वापस लेने की घोषणा की है। उन्होंने और भी बहुत कुछ कहते हुए कहा कि इनको अब लगने लगा है कि हमारा विरोध बहुत हो रहा है, अब हमारी मजबूरी है।
मैं तिलक सिंह राजपूत, पूर्व जिला अध्यक्ष भारतीय किसान यूनियन मैनपुरी, जो आज प्रधानमंत्री ने जो घोषणा की है, मैं उसको फ़िलहाल अभी ये वास्तविकता और सच्चाई नहीं समझता हूँ, क्योंकि प्रधानमंत्री तमाम घोषणाएँ इससे पहले कर चुके हैं। इनको मैं जुमला भी मान सकता हूँ। ये जो जो कानून है, कानून जो सदन में पारित हुए और सदन में ही वापस होने चाहिए, बाहर सदन के नहीं हो सकते, इसलिए जब तक सदन में पास नहीं होंगे तब तक हम इन पर विश्वास नहीं करते।
माना जाए अगर सदन में भी इस कानून को वापस किया जाता है तो क्या इसका आप स्वागत करेंगे?
नहीं, स्वागत क्या करेंगे? एक साल तक जो सरकार हमको खालिस्तानी, पाकिस्तानी आतंकवादी मानती रही, किसान ही नहीं माना, आज कोई मजबूरी आ गई उनके सामने।
क्या मजबूरी लगती है?
उनके सामने ये मजबूरी हो गई, जहाँ पर भी ये रैलियाँ कर रही हैं, जहाँ भी जाते हैं, इनका विरोध होता है, इनके मंत्रियों का विरोध होता है। जब इन्होंने ये जान लिया कि किसान नहीं बल्कि पूरा जनसमुदाय इस सरकार के कारनामों से रुष्ट है, उसके बाद इन्होंने ये निर्णय लिया कि अब किसान की बात को मानना हमारी मजबूरी है और उन्होंने आज ये प्रकाश पर्व के अवसर पर ये घोषणा की कि मैं तीनों कानून वापस लेने का घोषणा करता हूँ। लेकिन अभी फ़िलहाल हम लोग या हमारा संगठन संयुक्त मोर्चा इस चीज़ को पूरी तौर से विश्वास में नहीं मान रहा है।
आज जो किसानों ने जो बलिदान दिया है उसको लेकर क्या कहेंगे?
यही तो बात है कि हमारे सैकड़ों किसान, 700 से अधिक किसान हमारे शहीद हो गए इस आंदोलन में। इनके मंत्रियों संतरियों ने बेदर्दी से हमारे किसानों को गाड़ियों से कुचल दिया और ऐसे प्रधानमंत्री के आंखों में एक आंसू तक नहीं आया। और आज वोट की खातिर आने वाली सरकार की सत्ता ना हाथ से चली जाए, इसलिए किसानों को बलगलाने के लिए ये कानून का घोषणा की है। अब देखते हैं आगे, अगर सदन में ये पास होता है तब सोचें।